गुड बॉनिंग, गुड आप्टनून और गुड अप्टनून और गुड अप्टनून जिस भी समय आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आप जानते हैं, CBSE 7th Class Geography का 5th chapter that is water और प्यारे बच्चों हम उसमें circulation को देख रहे हैं, यानि कि waves को हमने last उसमें देखा और उसमें जानने की कोशिश की कि उसमें हवा का रूल होता है, और अब हम देखेंगे tiles, प्यारे बच्चों, tiles जो है more or less हम कहीं बार wave और tide को से भी समझ लेते हैं, लेकिन tide का fundamental हो बिल् कही ना जो हमने waves के पड़ी थी, उसमें पानी एक ही जगह पे अपनी movement कर रहे हैं लेकिन जब हम tides की बात कर रहे हैं, तो पोरा का पोरा जो लेकिन जो high tide और low tide है, high tide मतलब जब पानी जो है वो उपर की तरफ उठ जाता है, और low tide यानि जब पानी नीचे की तरफ आ जाता है, चीक है, तो ये basic आपको थोड़ी से information देनी की मुझे tides के बारे में, तो tide basically क्या है, आपको ये तो समझ में आ गया, कि ये तो high tide है या low tide है किस कारण से ये होती है, प्यारे बच्चों जैसे हमारी gravitational power है, आर्थ की, है ना, तो हम कोई भी चीज उपर से छोड़ते हैं, तो कहां जाती है, नीचे की तरफ जाती है, तो ऐसी जो हमारा sun है, है ना, जो पूरा solar system को कहीना कि उसने अपनी gravitational pull के कारण पकड़ा हुआ है, अब प्यारे बच्चों, पूरा का पूरा खेल, इसमें sun और moon का है, जो हमारे जो high tide हो कि, उनकी gravitational pull, जो force है, उसका कहीना कहीने पूरा reason है, प्यारे बच्चों, आप देखोगे, मांदो ये अर्थ है, और अगर moon इस समय यहां पर है, तो moon जो है gravitational pull करेगा, तो क्या होगा, इसको क्या बोलेंगे, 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 इसको क्या बो और यह क्या है this is high tide क्योंकि moon जो है वह आर्थ के काफी नस्दीक है तो हमारा daily हम देखते हैं कि moon भूनते हैं हमारे चारो तरफ तो वह high or low high or low कहीना भी बनाता है तो आप अगर डेखेंगे moon अगर अभी इधर है तो यह वाला पानी थोड़ा सा उठा हुआ होगा तो इस पर इस वे implication पेन पम किया पूल्ज भी जो वारी जाए छाग कि आगे। एंधर में आप समझ नुच नगे किल की में अर्प नियुक हाई जो बनती हैं जा जो अवे एप्या हूँ अजो Go यह संद है तो अ यह दोनों होंगे फुल मून दोनों नगी मौन दोनों में हम जैसे देखने जब आपकी भुख में भी देखोगे पयारे बर्च्हों और यह वाली जो सिट्यूशन होती है जो कि दोनों तरफ से जो है पुल हो रह है. totaु कहीं न ज YES जो आस यहां से ऐसे बज़ हो जाएगा और यहां से ऐसे बल हो जाएगा। तो ज़्यादा हाइभ हो जाएगी। तो इस ज्यादा हाइ हो जहेंगे। इसको बोलते हैं spring tides. जब एकी लाइन में सूरज, चंदा और पृत्वी हो जाती है तो आप देख रहे हैं कि मून जो है वो भूमता रहता है तो इसको spring tide बोलते हैं यानि कि हाँ पर यहाँ है मून और अब मून जो है हाँ पर है लेकिन है तो एकी लाइन में ना तो इस दोरान क्या होता है कि बहुत ज़्यादा पूल होता है तो एक bulge बन जाता है और इस केश में डोनों तरफ एक bulge बन जाता है पानी को खींचती है दोनों तरफ या जैसे हमने एटमस्फेरिक एर में जैसे पड़ा था हमारे उपर अभी बहुत ज्यादा एर का प्रेशर है लेकिन वो चारों तरफ से हमारी तरफ वो प्रेशर पड़ रहा है तो इसकी वज़े से हमें वो प्रेशर फील नहीं हो रहा है या इसको मैं दुसरी तरीके से जो चांद और प्रिथ यह एक ही लाइन में आ जाती तो तो बहुत ज़्यादा है जिसके करण होता है जिसको हम बोलते हैं स्प्रिंग टाइड और जब जो चांद है जब वो सूरज के इधर ना रहेकर इधर हो जाता है या इधर हो जाता है तो उसमें क्या होगा है यह इधर से खीच रहा है यह इधर से खीच रहा है तो यह ना इधर जा पा रहा है ना यह इधर जा पा रहा है तो यह लो टाइड होती है ठीक है मैं आई होग कि आपको शायद मैं समझाने में काम्याबू प्यारे बच्छों कि फिर भी आपको कोई डाउप में तो आप मुझसे फिर दोबारा पुछेंगे तो नीटाइट्स और स्प्रेंग ताइट्स है एक हमने पहले देखा था कि जो चांद है वो किस तरीके से इंट् और यह जाते हैं तो बहुत ही हाई टाइट हो जाती है क्योंकि उसको दोनों तरफ से पुल मिल रहा है ग्रेविटेशन पुल मिल रहा है तो इसके वज़े से हाई बज बन जाता है उसको हम स्प्रीं हो जब डैगनली जब उल्टा हो जाता है निकि सूरज इधर और वो लगा बर्यान की आपके बहुत है काटू लगो कि उसके बहुत है है क्यों थेकिंग आपके अस थो से कि अपउप the Miami रिक कर देदेज है और यहापे ़ें तो यहां पर पानी यहां पर हाई है और यहां पर लो टाइड है ठीक है अब क्या है कि जहाद जो है जो शिप्स होती है शिप्स जो होती है तो नेविगेशन में करता हो शिप्स को अपने हारबर तक मानगो यहां पर हारबर है यह पोस्टल एरिया है और यहां पर हमारा कोची हारबर है मा तो होगा फिरा यहां तरह बाद तो क्या होता है? बच्छों, जो हाई टाइप होती है वो नेविगेशन में मदद कर तहांने कि उसकी स्पेड वो थोड़ी सी बड़ा देती है वो हेल्फ रप्ती है जो भी जहाज चल रहा है इसमें यहां तक पहुच गया, यहां पानी को रख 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 रहा है, यहां पे लो टाइट है, तो जब उनको इस जहाज को यहां पहुचाते है, तो क्या करेंगे, यहां से रास्ता खोल देंगा, तो क्या होगा, जहाज जो अपने आपी इस फ्लो में यहां तक पहुच जाएगा, इत को नैवीकेशन में हेल्फ करता है दूसरा सि conservative शिप से ननकल में हाद किशिफ यह कंवा सब्सक्राइब करता है तो तो ह्टी और है हीं is low-dітर, जुप इन ए्यों है मानएफ इस नोगा से ओर उपर कंवार, तो जो fishing करने वाले लोग होतें, जो मचवारे होते हैं, उनके लिए high tide वाला जो area होता है भाँपर जब फिशिंग करते हैं, नहीं को बहुत ज़्यादा मातरा में फिशिंग कैच करने का मौका मिलता है, नहीं को कफी वो पगड लेते हैं, और उनका अपना जोगी, उनका बिज्निस yra करना है, वो फुल फल्ता फुल्ता है, और चौथा क्या है, इस हाई और लो टाइड की सिंग, जब पानी का लेवल हाई है या लो है तो शाम को फिर दुबारा वो चेंज होता है तो उसके कारण बीच में यहाँ पर एक फैन लगा दिया गारता है यह जो हाई और लो टाइड के कारण यह फैन जो घूंता है जिसके कारण इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है अब हम देखे है आपकी बूख क्या कहते है प्यार विच्छाँ धर रिद्मिक राइस ऑ रहा है शांको उदर जा रहा है तो यह जो रिद्मिक है The rhythmic rise and fall of ocean water level twice in a day is called tide अभी जो tide हैं दो तरीके की होती है It is high tide when water covers much of the shore by rising to its highest level यानि कि जब एक लंबे लेवल तक वो पहुँच जाता है यानि उचाही तक मान लो कि ये seashore है विसे आप मुझे पता है कि आपको ये चीज़ पता है लेकिन फिर भी में आपको तरीके ये land area है ये पानी आ रहे है पानी अगर सिर्फ यहां तक है मान लोग और एक बार पानी जो है यहां तक भी पहुच गया तो जब यहां पर पानी पहुच रहे है तो this is high और जब यहां तक रह रहे है तो this is low यही चीज़ आपको कह रहे है तो when water covers much of the shore यानी किनारे को जब हम काफी कवर कर लेता है by rising to the highest level यहां तक जब यह पहुच जाता है तो इसको हम बोलते है high tide और जब low tide when water falls to its lowest level and recedes from the shore यानी कि पानी यहां तक रहते है तो उसको बोलते है low tide right the strong gravitational pull exerted by the sun and the moon on the earth's surface causes the tides the water of the earth closer to the moon gets pulled under the influence of the moon's gravitational force and causes high tide यानी कि यह चीज़ तो आपको पता है और क्योंकि moon जो हमारे प्रित्वी के आसपास भूंता रहता है तो दिन में दो बार यह जो है higher low होता है ना दोनों तरफ जिस भी तरफ हो है during the full moon and new moon days the sun the moon and the earth are in the same line and the tides are highest समझ में आगे है क्यों होती है highest these tides are called spring tides उनको क्या नाम दिया गह है spring tides but when the moon is in its first and last quarter यानी कि पहले और आखी quarter जो मने बताया है कि यहापर sun है यहाँ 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 जो moon है opposite direction by the gravitation pull of sun but when the moon is in its first and last quarter the ocean water gets drawn in diagonally opposite direction by the gravitational pull of sun and earth resulting in low tides these tides are called neem tides अब हम यह आपको समझ में आगे neem tides क्या होता है spring tides क्या होता है high tides help in navigation they raise the water level close to the shores this helps the ships to arrive at the harbor more easily the high tides also help in fishing many more fish come closer to the shore during the high tide this enables fishermen to get a plentiful catch the rise and fall of water due to tides is being used to generate electricity in some places याने कि इसी को उस fan की बदद से वो electricity generate भी करते हैं तो प्यारे बच्चों यह हमने देखा about the tides और I hope कि आपको कहिना कहिन के इनके बीच में difference समझ में आ गया होगा कि waves जो होती है वो air या उसके कारण बनती है wind के कारण और जो tides है वो कहीं न कहीं sun और moon का जो gravitational pull है उसके कारण जब पानी वाला हिस्सा जो थोड़ा सा भार की तरव निकल जाता है उसके विज़े से बनता है God bless you all, love you all